हेलो, गुड मॉर्निंग। मैं आप लोगों को एक पाठ पढ़ाने जा रहा हूँ स्पर्श से। पाठ का नाम है Everest meri Shikhar Yatra. इस पाठ की लेखिका हैं बछेंद्री पाल। बछेंद्री पाल का जन्म 24 मई उन्नीस सौ चौवन को उत्तरांचल के चमोली जिले के बसपा गांव में हुआ था। उनके पिता पढ़ाई का खर्च नहीं उठा सकते थे, अतः बछेंद्री को आठवीं से आगे की पढ़ाई का खर्च सिलाई कढ़ाई करके उठाना पड़ा। विषम परिस्थितियों के बावजूद बछेंद्री ने संस्कृत में एमए और फिर बीएड की शिक्षा हासिल की। बछेंद्री को पहाड़ों पर चढ़ने का शौक बचपन से था। पढ़ाई पूरी करके वह एवरेस्ट अभियान दल में शामिल हो गई। कई महीनों के अभ्यास के बाद आखिर वह दिन आ ही गया जब उन्होंने एवरेस्ट विजय के लिए प्रयाण किया। तो <clears throat> Bachendri जो इस लेख में अपने अभियान का रोमांचकारी वर्णन करती हैं, कहती हैं कि 7 मार्च को एवरेस्ट अभियान दल दिल्ली से काठमांडू के लिए चल दिया। नामचे बाजार से लेखिका ने एवरेस्ट को निहारा। वह नामचे बाजार पहुंची। नामचे बाजार से लेखिका ने एवरेस्ट को देखा। एवरेस्ट को नेपाली भाषा में सागरमाथा कहा जाता है, जो कि लेखिका को बड़ा पसंद आया। लेखिका ने एवरेस्ट पर एक बड़ा भारी बर्फ का फूल देखा। यह तेज हवा के कारण बनता है। 26 मार्च को अभियान दल पेरिस पहुंचा। पेरिस एक जगह का नाम है। तो उसे पता चला कि खुम्बू हिमपात पर जाने वाले शेरपा कुलियों में से बर्फ खिसकने के कारण एक कुली की मृत्यु हो गई और 4 लोग घायल हो गए। बेस कैंप पहुंचकर उसे पता चला कि प्रतिकूल जलवायु के कारण एक रसोई सहायक की मृत्यु हो गई है। रसोई सहायक मतलब कुक, जो खाना बनाने वाला होता है, उसका जो हेल्पर होता है, सहायक। फिर दल को जरूरी प्रशिक्षण दिया गया।
29 अप्रैल को वे 7900 मीटर की ऊंचाई पर स्थित बेस कैंप पहुँच गई, जहाँ तेंजिंग ने लेखिका हौसला, लेखिका का हौसला बढ़ाया, क्योंकि वह तो मन में, मन ही मन डर ही गई थी। जब एक रसोई सहायक की मृत्यु का खबर उसने पाया तो मन में डर पैदा हो गया था। पंद्रह या सोलह मई उन्नीस सौ चौरासी को अचानक रात साढ़े बारह बजे कैंप पर ग्लेशियर टूट पड़ा, जिससे कैंप तहस नहस हो गया। हर व्यक्ति चोटग्रस्त हो गया, सबको चोट लगी। लेखिका बर्फ में दब गई थी। उन्होंने बर, उन्होंने भरपूर प्रयत्न किया, लेकिन निकल नहीं पा रही थी, उनका दम घुट रहा था। अतः उन्हें बर्फ से निकाला गया। फिर कुछ दिनों बाद लेखिका साउथ कोल कैंप पहुँची। वहाँ उन्होंने पीछे आने वाले साथियों की मदद करके सबको खुश कर दिया। अगले दिन वह प्रातः ही अंगदोरजी के साथ शिखर यात्रा पर निकली। अथक परिश्रम के बाद, अर्थात कठिन परिश्रम करने के बाद वे शिखर कैंप पर पहुँच चुकी थी। एक और साथी लेहाटू के आ जाने से और ऑक्सीजन आपूर्ति बढ़ जाने से चढ़ाई आसान हो गई। तेईस मई उन्नीस सौ चौरासी को दोपहर एक बजकर सात मिनट पर लेखिका एवरेस्ट की चोटी पर खड़ी थी। वह एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला थी। चोटी पर दो व्यक्तियों के साथ खड़े होने की जगह नहीं थी। उन्होंने बर्फ के फावड़े से बर्फ की खुदाई करके अपने आप को सुरक्षित किया। फिर लेखिका ने घुटनों के बल बैठकर उस सागरमाथा अर्थात एवरेस्ट के ताज को चूमा। फिर दुर्गा माँ तथा हनुमान चालीसा को कपड़े में लपेटकर बर्फ में दबा दिया। अंगदोरजी ने उन्हें गले से लगकर बधाई दी। कर्नल खुल्लर ने उन्हें बधाई देते हुए कहा था कि मैं तुम्हारे माता-पिता को बधाई देना चाहूँगा, क्योंकि अब तुम मामूली औरत नहीं हो। तुम पर देश को गर्व है, देश को तुम पर गर्व है। अब तुम जो नीचे आओगी तो तुम्हें एक नया संसार देखने को मिलेगा। इसलिए अब तुम्हें हमेशा ही याद किया जाएगा।